Hello students, welcome to our channel. आज हम बात करने वाले हैं class 8 term 2 का जो एग्ज़ाम होने वाला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए हैं आपके सामने, बस आप अंत तक देखना। इस चैप्टर का नाम है प्रकाश। पहला क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन कह रहा है पहला, आपतित किरण से आप क्या समझते हैं। देखो, किसी पृष्ठ पर पड़ने वाली प्रकाश की किरण को आपतित किरण, मान लो अगर ये पृष्ठ है और इस पर कोई प्रकाश की किरण पड़ रहा है तो ये किरण को हम लोग आपतित किरण के नाम से जाने जाते हैं। ठीक है, पहला पॉइंट क्लियर हो गया। दूसरा है परावर्तित किरण से आप क्या समझते हैं। देखो, पृष्ठ से परावर्तन के पश्चात वापस आने वाली प्रकाश की किरण को परावर्तित किरण कहते हैं। मान लो अगर कोई ये आपका पास ये पृष्ठ है और किसी पृष्ठ पर ये इस तरह से क्या हो रहा है, प्रकाश पड़ता है। अब ये प्रकाश जब पड़ रहा है इस पृष्ठ पर तो ये आपतित किरण कहलाता है, और यहाँ से टकरा कर जब ये वापस होता है तो इसको बोलता है परावर्तित किरण, यानी टकरा कर वापस लौटना ही, ये जो वापस लौटने वाला ये जो किरण है इसी को परावर्तित किरण कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू भी हमारा क्लियर हुआ। तीसरा नंबर, आपतन बिंदु से, आपतन बिंदु से आप क्या समझते हैं। वह बिंदु जिस पर आपतित किरण परावर्तक सतह पर, देखो परावर्तक सतह उसको बोलता है जिस सतह पर प्रकाश टकरा कर वापस हो रहा है, उस सतह को परावर्तक सतह करते हैं। तो अगर मान लो सतह के इस बिंदु पर ये किरण पड़ रहा है और ये टकरा कर इधर हो रहा है तो ये बिंदु को आपतन बिंदु कहते हैं। ठीक है, वह बिंदु जिस पर आपतित किरण परावर्तक सतह पर, यानी आपतित किरण जिस बिंदु पर पड़ रहा है वही बिंदु आपका आपतन बिंदु कहलाता है। चौथा नंबर है, एक प्रकाश किरण समतल दर्पण पर 60 डिग्री का कोण पर आपतित होती है तो परावर्तन के कोण का मान क्या होगा। ध्यान रखिएगा, जो प्रकाश के परावर्तन नियम है उसके अनुसार क्या होता है, जो आपतन कोण होते हैं वो परावर्तन कोण के बराबर होते हैं। यानी परावर्तन कोण अगर 60 डिग्री होता है, अगर यहाँ पर प्रकाश की किरण समतल दर्पण में 60 डिग्री के कोण पर आपतित हो रही है, यानी आपतित हो रही है, यानी आपतन कोण अगर 60 डिग्री बन रहा है तो परावर्तन कोण भी 60 डिग्री बनेगा। आपतन कोण मतलब क्या, जैसे ये, ये आपका समतल दर्पण है, ठीक, अब यहाँ से प्रकाश की किरण आया और इस पॉइंट पर, जिस पॉइंट पे आपतन बिंदु हुआ, ये आपका आपतित किरण, और यहाँ से टकरा कर इधर वापस हो गया, ये आपका परावर्तित हो गया। तो और ये इसके बीच में जो हमारा ये लाइन को अभिलंब बोलते हैं, रेखा को। अब इसके बीच में एंगल बनता है, ये एंगल आई और ये एंगल are कहलाता है। एंगल आई मतलब आपतन कोण और ये एंगल are मतलब परावर्तन कोण। ये हमेशा प्रकाश के परावर्तन के नियम से आपतन कोण परावर्तन कोण बराबर होते हैं, यानी ये 60 डिग्री बनाएगा तो ये भी 60 डिग्री बनाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर इसका आंसर 60 डिग्री होगा। अब पांचवा नंबर में, अगर दो समतल दर्पण 90 डिग्री के कोण पर रखे हो तो उनके बीच रखे वस्तु के प्रतिबिंब की संख्या कितनी होगी, तो याद रखिएगा तीन। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इसमें क्या कह रहा है, जितना भी क्वेश्चन है सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और फर्स्ट टाइम विजिट की तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस होता है? तो याद रखिएगा उत्तल लेंस। आइरिस में स्थित छोटे छिद्र को क्या कहा जाता है? देखो आइरिस में स्थित छोटे छिद्र जो होते हैं उसको हम लोग पुतली कहते हैं, पुतली, ठीक है। आठवां नंबर में है एक प्रकाश किरण समतल दर्पण पर अभिलंब की दिशा में आपतित होती है तो परावर्तन के पश्चात प्रकाश किरण किधर जाएगी? वापस लौट जाएगी, ठीक है।
ये हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है, क्या कह रहा है, इंद्रधनुष के बनने के पीछे कौन सी प्रक्रिया निहित है? ठीक है, इसका सही आंसर है वर्ण विक्षेपण, याद रखिएगा वर्ण विक्षेपण, ठीक है, क्लियर हो गया।
यह हमारा क्वेश्चन नंबर टेन है, जब सफ़ेद प्रकाश को कांच की पट्टी से गुजरने दिया जाता है तो क्या होता है? देखो जब देखो जब भी जब भी प्रकाश क्या होता है, किसी भी वस्तु पर पड़ती है तो या तो वो सब संप्रेषित होती है, संप्रेषित होती है, संप्रेषित होती है या अवशेषित हो जाती है या आपका या आपका परावर्तित हो जाती है। तो यहाँ पर जब सफ़ेद प्रकाश को कांच की पट्टी से गुजरने दिया जाता है तो वह अपने मूल मार्ग से थोड़ा मुड़ जाती है, याद रखिएगा, ठीक है। परावर्तन के नियम का उल्लेख करें। परावर्तन के नियम के अनुसार क्या और आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब सभी एक ही तल में होते हैं। जैसे देखिएगा, जैसे यहाँ से आपतित किरण, ये परावर्तित किरण और ये अभिलंब सभी एक ही तल पे, एक ही प्लेन पर है, समझे। ये आपतित किरण हो गया, ये परावर्तित किरण हो गया और ये आपतन, ये अभिलंब हो गया, सभी एक ही तल में होंगे। तो परावर्तन के नियम हो गया। दूसरा क्या है, आपतन कोण तथा परावर्तन कोण हमेशा बराबर होता है, यानी आपतन कोण परावर्तन कोण अर्थात एंगल कोण आई और कोण आर हमेशा बराबर होते हैं। मानव नेत्र के विभिन्न भागों के नाम लिखिए। रेटिना, लेंस, आइरिस, कॉर्निया, तंत्रिका, ठीक। मानव नेत्र के रेटिना पर कितने प्रकार की तंत्रिकाएं कोशिकाएं होती? दो प्रकार की तंत्रिकाएं कोशिकाएं होती, शंकु और शलाकाएं। देखो सारे का पीडीएफ भी मिल जाएगा आपको, ठीक है। प्रकाश का परावर्तन किसे कहते हैं? वह प्रक्रिया जिसमें किसके, जिसके कारण किसी वस्तु की सतह पर, कोई भी वस्तु का सतह पर टकराने वाली प्रकाश की किरण वापस, मान लो अगर किसी वस्तु की सतह पर टकराया और वापस लौट गया तो इसी को बोलते हैं प्रकाश का परावर्तन, टकराकर वापस लौट जाना। या तो जब भी प्रकाश किसी वस्तु पर पड़ता है या तो वो संप्रेषित हो जाती है या अवशेषित हो जाता है या तो परावर्तित हो जाती है। परावर्तित मतलब टकरा कर, संप्रेषित मतलब क्या, पूरा उसको वो वस्तु क्या करता है, उस प्रकाश के किरण को पूरी तरह से सोख लेता है। और दूसरा क्या होता है कि प्रकाश की किरण आर पार चला जाता है। तीसरा केस क्या बनता है कि प्रा, जो परावर्तित किरण, सॉरी जो आपतित किरण होते हैं, जो किरण होते हैं वो टकरा जाता है इस तरीके से, टकरा कर वापस लौट जाता है। तो वह प्रक्रिया जिसके कारण किसी वस्तु की सतह से टकराने वाली प्रकाश की किरण वापस लौट जाती है, प्रकाश का परावर्तन कहलाती है। परावर्तित किरण यानी यही घटना हमारा प्रकाश का परावर्तन हो गया। प्रकाश के परावर्तन को हम समतल दर्पण की सहायता से देख सकते हैं, तो आराम से देख सकते हैं। ये आपका क्लियर तरीके से हमने बताया आपको, यहाँ पर क्लियर तरीके से बता दिया, ठीक है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रकाश के परावर्तन के किरण द्वारा उल्लेख करें। प्रकाश के परावर्तन को किरण आरेख द्वारा दर्शाएं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये आपका समतल दर्पण है, यहाँ से ये प्रकाश की किरण यानी इसी को आपतित किरण कहते हैं इस बिंदु पर, जिस बिंदु का नाम है आपतन बिंदु, और यहाँ से ये टकरा कर वापस लौटा, ये हो गया परावर्तित किरण, और इसके बीच ये जो रेखा है इसको बोलते हैं आप अभिलंब। तो और ये एंगल बना रहा है एंगल आई और ये एंगल आर, तो इस तरीके से आपको दिखा देना है, ठीक है। पेरिस्कोप क्या है, इसका आंसर आप खुद से लिख लेना। क्वेश्चन नंबर 17 में क्या उस युक्ति का नाम बताएं जो ये दर्शाता है कि सूर्य का प्रकाश सात रंगों से बना है, तो इसका आंसर प्रिज्म होगा। इंद्रधनुष प्रकाश के किस प्रक्रम द्वारा प्रक्रम को दर्शाता है, तो इसका आंसर विक्षेपण होगा। आइरिस परितारिका किसे कहते हैं, इसका कार्य बताएं। कॉर्निया के पीछे एक गहरे रंग की मांसपेशी होती है जिसे परितारिका कहते हैं। आइरिस नेत्र का वह भाग है जो इसको विशेष रंग प्रदान करता है। तो यहाँ तक ये हमारा क्वेश्चन नंबर 19 तक और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएं। फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, इस वीडियो के लिए एक लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और, और इस टॉपिक पर चाहते हैं क्वेश्चन तो प्लीज़ कमेंट करना, ठीक है। और टेलीग्राम में फॉलो कर सकते हैं और इसका पीडीएफ चाहते हैं तो वो भी आपको आराम से मिल जाएगा। Thanks for watching this video.